नमस्कार साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। चलिए, अब मैं इस प्लेटफॉर्म पर TargetWithAlok के इस मंच पे आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। मैं डॉक्टर दुर्गेश सिंह आपको भूगोल विषय में गाइड करूँगा। आपकी भूगोल विषय से संबंधित जो भी समस्याएँ आपके सामने आएँगी उसके निराकरण के लिए हम आपके साथ मिलकर अगले जो भी समय परीक्षा से पहले का हमें मिला है उसमें हम अपनी तैयारी को एक सफलता के आयाम तक लेकर जाएँगे। आज का जो विषय है उस विषय पर बातचीत करने से पहले एक दो बहुत छोटी और महत्वपूर्ण बातें आप लोगों के बीच में रखना चाहता हूँ। ज़्यादातर आप, आप में से जितने भी विद्यार्थी होंगे निश्चित तौर पे वो लोग बड़े ही जिम्मेदार होंगे, बहुत ही मेहनती होंगे। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि बतौर शिक्षक अगर आप किसी कक्षा को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, वहाँ पे आप जा रहे हैं, तो आपका ये दायित्व बनता है कि कम से कम उस परीक्षा के नियति के बारे में, उस विषय की नियति के बारे में कम से कम आपका नज़रिया क्या है या विद्यार्थियों को किस नज़रिए से अपनी तैयारी को आगे कायम रखना चाहिए, उन पर एक छोटे संक्षेप में या छोटे समय में संक्षेप में उन पर बातचीत की जानी चाहिए। देखिए, दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं किसी भी परीक्षा में, जिस कंपटीशन में। <clears throat> एक तो किस विषय से आप परीक्षा को देने जा रहे हैं, ठीक है। निश्चित तौर पे यहाँ पर विषय में चुनाव की स्थिति नहीं है, हमारा विषय भूगोल ही है, ठीक है। इस सब्जेक्ट की अपनी क्या खूबसूरती है, अपनी क्या एडवांटेज है, कहाँ पर समस्याएँ आती हैं, उन पर हम लोग बातचीत कर लेंगे। और दूसरी चीज़, हम लोग हमेशा जब परीक्षा की तैयारी करते हैं तो हमारी जो एजेंसी है जो इस परीक्षा को संचालित करा रही है उस पर भी हम लोग ध्यान देते हैं, क्योंकि उससे हमें ये अंदाज़ा लग जाता है कि प्रश्नों की प्रकृति किस तरह की रहेगी। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर हम लोग जिस परीक्षा एलटी ग्रेड की परीक्षा के संदर्भ में बातचीत हो रही है, अगर हम लोग ध्यान से देखें और समझें तो आप इस परीक्षा का आयोजन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग कराता है, ठीक है। और ये समझने की ज़रूरत इसमें ये सिंपल ये है, ठीक है, इसमें सिंपल समझने की ज़रूरत यहाँ पर ये है कि ये दोनों ही विषय क्यों महत्वपूर्ण हैं। देखिए, भूगोल विषय के संदर्भ में बस हम आपको इतना ही कहना चाहेंगे कि इस विषय की प्रकृति विज्ञान और गणित जैसी होती है, ठीक है। इसकी प्रकृति कुछ कुछ अगर आप लोग बचपन में देखें तो हम लोगों को क्या होता था, शुरू शुरू में विज्ञान और गणित विषय हमें शुरू में ऐसा लगता है कि ये कठिन विषय है, लेकिन जब हम इसको समझने लगते हैं, सीखने लगते हैं, हमारी समझ इस और गहराई इस विषय, इन विषयों के प्रति जब विकसित होने लगती है तो हमको ऐसा लगता है कि ये विषय बड़ा ही सुलझा हुआ सा विषय है और इसमें हम कम मेहनत में भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। एक बार अगर हमने चीज़ों की कॉन्सेप्ट को या अंडरस्टैंडिंग को डेवलप कर लिया तो कहीं से भी हमको किसी भी तरह की असुविधा का सामना नहीं करना पड़ता है। और विश्वास मानिए कि जैसे विज्ञान और गणित विषयों की एक प्रकृति होती है कि ये अच्छे प्रतिशत या उच्च प्रतिशत अंक आपको दिलाते हैं, उसी तरह भूगोल विषय भी आपको ऐसे ही हाई परसेंटेज की ओर लेके जाता है।
ठीक है, इस पर हम लोग डिटेल से बातचीत करेंगे आगे के संदर्भ में, अभी कुछ अगले एक दो समय में। अगर हम उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की बात करें तो यहाँ पर देखिए जिस तरह के प्रश्नों की प्रकृति होती है, हमेशा एक बात ध्यान में रखना है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित होने वाली जितनी भी परीक्षाएँ होती हैं उनमें अगर आप ध्यान से देखिए तो उन परीक्षाओं का अपना एक स्टैंडर्ड होता है, क्वेश्चंस की अपनी एक प्रकृति होती है, उनका एक लेवल होता है और हमें अपने तैयारी के दौरान इस बात को बिल्कुल भी ध्यान में रखना होता है कि हमसे कहाँ पर चीज़ें, किस गहराई में चीज़ें पूछी जाएंगी। जैसे कई बार आपका सिलेबस देखिए तो ये सिलेबस जैसे माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का सिलेबस टीजीटी का है, ये उसी भांति ये सिलेबस है, लेकिन जब आप प्रश्नों की प्रकृति देखेंगे तो आपको प्रश्नों की प्रकृति में थोड़ा सा अंतर देखने को मिलेगा। कठिन नहीं होते हैं, लेकिन ये है कि किसी भी विषय पर आपकी समझ जितनी साफ सुथरी होगी, जितनी ही बेहतर ढंग से आपने उनको समझ रखा होगा, उतने ही बेहतर ढंग से आपको ये विषय क्या है, चीज़ों को अंक आपको प्रदान करके जाएगा। प्रश्न आपको करने में आसानी होगी, रटने की प्रकृति आपकी बहुत कम रहेगी, क्योंकि ज़्यादातर सवाल यहाँ पर क्या होते हैं, फैक्ट की बजाय सीधे-सीधे सिद्धांतों से, नियमों से, संकल्पनाओं से पूछ लिए जाते हैं। अगर आपको पता है, जैसे मान लीजिए आज हम आपसे वायुमंडल के सिलसिले में बात करेंगे, अब एक बार अगर आपने वायुमंडल का संगठन और संरचना दोनों अच्छे से समझ लिया कि कहाँ पर कैसी प्रकृति बन रही है और बन रही है तो क्यों बन रही है, आपको मुझे नहीं लगता है कि उसमें बहुत ही किसी तरह की कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। तो बहुत ही धैर्य से, बहुत ही सिलसिलेवार ढंग से, ठीक, ये दोनों चीज़ें समझने के बाद जो तीसरे नंबर पे सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, जिसको हमेशा मैं अपने विद्यार्थियों के बीच में रखता हूं कि कोई भी परीक्षा हो, परीक्षा कोई भी हो, चाहे वो एलटी ग्रेड की परीक्षा हो, ठीक है, चाहे इससे ऊपर आप कोई भी परीक्षा दे रहे हो, बात समझ में आ रही है, एलटी ग्रेड का एग्जाम हो या इससे ऊपर का कोई भी परीक्षा अगर आप दे रहे हैं, उसमें सबसे जो महत्वपूर्ण चीज होती है वो आपकी होती है ईमानदार मेहनत। ठीक है, ईमानदार मेहनत, बात समझ में आ रही है? क्योंकि मुझे कहने में बतौर शिक्षक ईमानदारी से अगर मैं ये बात कहूं कि सबसे महत्वपूर्ण चीज ये है, इसके बाद अगर जो विद्यार्थी हम लोगों के साथ ये जज्बा लेकर आते हैं, अगर उनको सही मार्गदर्शन मिल जाए, बात समझ में आ रही है, अगर उनको सही मार्गदर्शन मिल जाए और वो सच्चाई ईमानदारी के साथ अपनी मेहनत को, अपनी परसिस्टेंसी को बरकरार रखें, तो निश्चित तौर पर परीक्षा कोई भी हो, जिस भी परीक्षा में आप बैठ रहे हैं, उस परीक्षा में आपकी जो सफलता है वो सुनिश्चित होती है। फिर भी बहुत बार भाग्य और ये सारी चीज़ें होती हैं, अगर उन सारे फैक्टर्स को हम थोड़ी देर के लिए दरकिनार कर दें तो इनसे लगभग 90% इन्हीं चीज़ों का रोल होता है। 90% तक अगर आप इन, इन इस चीज़ पे कायम रहें, अपनी मेहनत को इस तरीके से साकार करें, तो निश्चित तौर पर आपको सफलता मिलनी ही मिलनी है। बात क्लियर है? देखिए, अब बहुत अधिक भूमिका में हम आपका समय नहीं लेंगे।
इस जो बैच हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, इस जो आपकी क्लासेस हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, देखिए अगर हम आपसे पृथ्वी ज्योग्राफी की जनरल परिभाषा जहाँ से शुरू करते हैं हम लोग सिक्स की एनसीईआरटी उठा के देखिए तो वहीं ज्योग्राफी का डिस्क्रिप्शन ही ज्योग्राफी मान लिया जाता है, पृथ्वी का अध्ययन ही, पृथ्वी का वर्णन ही। जहाँ पे शब्द आ गया है पृथ्वी, बात समझ में आ रही है। जब हम पृथ्वी के संदर्भ में बात करते हैं तो बेसिकली पृथ्वी बड़ा ही एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, बात समझ में आ रही है, एक तंत्र की तरह है और इसमें बहुत ढेर सारे घटक होते हैं। उन घटकों वो या मान लीजिए कोई घटक ए है और कोई घटक बी है, या तो ये घटक इस घटक को प्रभावित करेगा, एक दूसरे को ये लोग प्रभावित करेंगे, आश्रित हो सकते हैं, अन्योन्याश्रित हो सकते हैं, और इस पूरे सिस्टम के आधार पर हमारी चीजें रन करती हैं। सरल भाषा में हम आपको ये बताएँ कि जब हम लोग पढ़ते हैं, सीखते हैं, जैसे अभी हम क्या करेंगे, जब आप भूगोल का सिलेबस उठाते हैं तो प्राइमरी ही लेवल पे आपको क्या मिलता है, फिजिकल ज्योग्राफी, भौतिक भूगोल की बातचीत होती है, या एक जो दूसरा पहलू मिलता है उस पहलू में हम लोग बात करते हैं ह्यूमन ज्योग्राफी या मानव भूगोल। अगर देखा जाए तो दो ये महत्वपूर्ण ऐसे तत्व हैं, एक ये, एक ये, फिर इनके सब डिविजन्स होते चले जाते हैं जिनके बीच में किस तरीके से ये एक दूसरे को प्रभावित कर रहे हैं, एक दूसरे से प्रभावित हो रहे हैं, इन दोनों में किस तरह का संबंध मिल रहा है, कहाँ पर नेचर संभावनाएँ दे रही है मानव, मानव, मानव को, कहाँ पर वो उसके लिए एक रिस्ट्रिक्शन लगा रही है। इस तरह की जो गतिविधियों का संचालन होता है, जो प्रतिरूप हमें देखने को मिलता है, उसी का जो मूलभूत अध्ययन है वही भूगोल का मूलभूत उद्देश्य है, या भूगोल में हम यही चीजें पढ़ते हैं। पढ़ने और सीखने के क्रम में हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग एक एक चीज पढ़ेंगे। जैसे ठीक है, पहले हमने पढ़ लिया कि चलिए स्थल मंडल की प्रकृति किस तरीके की है, ठीक, पहले आपने इसकी समझ को विकसित कर लिया कि कहीं पर भी हमारा जो स्थल मंडल का स्वरूप मिल रहा है वो किस तरीके का है। वायुमंडल की स्थिति को आपने देख लिया कि वायुमंडल में क्या-क्या स्थितियाँ संचालित हो रही हैं, या इसी तरीके से जल मंडल में कौन-कौन सी चीजें हो रही हैं। अगर ये सारे इस तरीके से और भी आगे भी चल के जितने भी प्रतिरूप हैं इनको आप अलग-अलग पढ़ते हैं, लेकिन जब दो महीने, तीन महीने, चार महीने के बाद हर विषय पर, हर एक यूनिट पे, हर इकाई पे आपकी जब समझ एकदम साफ सुथरी हो जाती है तो आपको चीजें ऑलरेडी समझ में आने लगती हैं कि अच्छा, अगर किसी भी महासागर के पूर्वी तट की बात हो रही है तो वहां पर स्थितियां क्या बनेंगी, और वहीं पर अगर महासागर के पश्चिमी तट की बात बन रही है तो वहां पर स्थितियां क्या बनेंगी। किसी भी स्थान विशेष के लोग, अगर वो भूमध्य रेखा के पास रहने वाले लोग हैं तो उनका जीवन का रहन सहन किस स्तर का होगा, और जैसे जैसे हम भूमध्य रेखा से उत्तर की ओर जाएंगे, ध्रुवों की ओर जाएंगे, वहां पर हमें किस तरह की स्थितियों का सामना करना पड़ेगा। ये इतनी ही वैज्ञानिक ढंग से बहुत ही सुनियोजित ढंग से भूगोल के अध्ययन में आपको ये सब बातें समझ में आने लगती हैं। हमारा प्रयास, हमारी संस्था का प्रयास, हम सभी का प्रयास ये है कि चूंकि आप लोगों को शिक्षक बनना है, आगे चल के आप सभी एक शिक्षक बनने जा रहे हैं और शिक्षक एक बहुत ही दायित्वपूर्ण, केवल रोजगार मात्र नहीं है। क्यों? क्योंकि आप अगले 30-35 सालों तक सेवा में रहेंगे और अगले 30-35 सालों तक 30-35 पीढ़ियां भूगोल को सीखेंगी और समझेंगी और भूगोल को आप जिस नए आयाम पर लेकर जाएंगे उसके आगे ही ये विषय आगे की ओर बढ़ेगा। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितनी ही जिम्मेदारी का पद आप लोग ग्रहण करने जा रहे हैं। तो मैं आप अपनी शुभेच्छाएं भी आप सभी को प्रेषित करता हूं, आशीर्वाद भी देता हूं, प्रेरणा भी दूंगा आप सभी को <clears throat> कि आप लोग खूब मेहनत करिए और इस परीक्षा में अपनी अपनी सफलता सुनिश्चित करिए, क्योंकि आप जैसे ईमानदार, मेहनती और जिनको विषय की समझ बहुत अच्छी है, क्योंकि जिसके पास विषय की समझ नहीं होगी वो आगे आने वाली पीढ़ियों को सही ढंग से समझा नहीं पाएगा। तो हम चाहते हैं कि आप में से जो लोग भी ऐसे हैं जिनमें भी इस तरह की प्रतिभा है, वो लोग इस दायित्व को लें। इसको मैं रोजगार कहने से बचता हूँ, मैं इसको एक ड्यूटी समझता हूँ, क्योंकि राष्ट्र के निर्माण में हमको लगता है कि सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अगर शिक्षा की है तो सबसे बड़ा कलम का सिपाही जो है वो हमारा शिक्षक ही है। बातचीत समझ में आ रही? क्लास के दौरान इस सारे इस विषयों पर भी हम लोग बातचीत करते रहेंगे। आज यहाँ पे इन सभी पहलुओं में, जैसे अगर हम आपसे ये पूछें कि अगर आप कोलकाता के लोगों का पहनावा देखते हैं तो उनके पहनावे में बनियान है, गमछा है, सूती कपड़ों की प्रमुखता आपको देखने को मिल रही है। वहीं पर राजस्थान के लोगों के को देखिए तो वो अपने सर पे पगड़ी बांधते हैं, पगड़ी की लंबाई अधिक रखते हैं। और इन सारी चीज़ों पर अगर आपसे सरल भाषा में पूछा जाए तो आप कहेंगे सर वहाँ की जलवायु दशाएं इस तरह की हैं, यहाँ पे आपको आर्द्र जलवायु मिल रही, लोगों को पसीना अधिक होता है तो वो सूती कपड़ों पहनना, गमछे रखना, क्योंकि जल्दी जल्दी उनको पसीना पोंछना पड़ता है, वो इसलिए इसलिए उससे प्रेरित है या प्रभावित है। वहीं राजस्थान में जब हम आप स्थितियों को देखते हैं तो वहाँ स्थितियां बिल्कुल इतर हैं, मरुस्थलीय क्षेत्र है, धूल भरी आंधियां कभी भी चलती हैं, तापमान बहुत अधिक है, जिसकी वजह से धूप से बचने के लिए और आंधी चलने के दौरान हमें अपने शरीर ढकने के लिए एक छः से आठ फीट की पगड़ी की जरूरत पड़ती है। तो सोचिए कि ये विषय जिसको आप पढ़ने जा रहे हैं, ज़्यादातर लोग आप में से बी ए एम ए की पढ़ाई पढ़कर आए होंगे। ये विषय इतना सुंदर विषय है कि अगर आप इसको बोझिल मन से पढ़ेंगे तब तो ये आपको बोझिल करेगा, लेकिन अगर आप अपनी जिज्ञासा और रुचि को बढ़ाकर रखेंगे तो निश्चित तौर पर आपको इस विषय में रस आना ही आना है। इस विषय की समझ आपकी जैसे जैसे बढ़ती जाएगी, आप मुझ पर भरोसा करिए कि आपको इस विषय से लगाव और प्रेम हो ही जाएगा। बात समझ आ रही है? तो क्लासेस में हम लोग जब आएंगे तो इन सब विषयों पे बीच-बीच में बातचीत होती रहेगी। अगर आज के विषय की हम बातचीत शुरू करें ठीक है, तो इसीलिए हम जो इकाई आपके बीच में हम लोग शुरू करने जा रहे हैं वो इकाई हमारी यहाँ से होगी कि हम सबसे पहले आपसे एटमॉस्फेयर पे या वायुमंडल पे बातचीत करेंगे, जलवायु विज्ञान पे बातचीत करेंगे। जलवायु विज्ञान की समझ को अगर हमको लगता है केवल आप कहीं की जलवायु को अगर बहुत कुछ समझ रहे हैं, उसके बाद वहाँ की स्थलाकृतियों को या वहाँ के फिजियोग्राफी को, रिलीफ को, उच्चावच को, जलवायु को, इन दोनों को आप समझ रहे हैं तो ह्यूमन एस्पेक्ट में वहाँ के लोगों का रहन सहन, किस तरह की आर्थिक गतिविधियाँ वहाँ संचालित होंगी, किस तरह के संसाधन वहाँ मिलेंगे, वहाँ पे लोगों के रोजगार का सामाजिक आर्थिक स्तर, इवन पॉलिटिकल स्ट्रक्चर किस तरीके का होगा, वहाँ की जियो पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस किस तरीके की है, यूक्रेन और इन इस वार में जो आप देख रहे हैं उसमें क्रीमिया जैसी जगह की क्यों इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। सिर्फ भूगोल ऐसा है कि अगर आप भूगोल समझ रहे हैं तो लोग कहते हैं ना कि अगर भूगोल और इतिहास की समझ आपको है तो आप बहुत कुछ अंदाजा लगा लेते हैं कि आगे स्थितियां कैसी आपकी बनने वाली हैं। तो आप सभी को पूरे मनोयोग से फिर से स्वागत मैं करता हूं। और हम जो जलवायु विज्ञान की शुरुआत करते हैं उसमें सबसे पहला और महत्वपूर्ण विषय ये है कि हमारे वायुमंडल का <clears throat> वायुमंडल की संगठन का संगठन और संरचना, संगठन और संरचना, इस विषय पर हम आपसे आज बातचीत करेंगे। बातचीत समझ में आ रही है? देखिए अब यहाँ पे अगर आप देखिए तो बेसिकली तीन महत्वपूर्ण शब्द हैं। पहला शब्द आपको वायुमंडल देखने को मिल रहा है, दूसरा आपको संगठन मिल रहा है, तीसरा आपको संरचना मिल रहा है। अगर हम आपसे ये पूछें कि इन तीनों शब्दों का एक मतलब बताइए तो आप क्या इसका आंसर करेंगे? अगर हम आपसे पूछें कि अच्छा बताइए भाई वायुमंडल क्या है, तो सीधा-सीधा आपसे <clears throat> सरल भाषा में अगर आप देखिए तो आप लोग ये कह सकते हैं कि सर बहुस्तरीय गैसीय आवरण है। ठीक है, बहुस्तरीय गैसीय आवरण है, ठीक, बहुस्तरीय गैसीय आवरण है। बात समझ में आ रही है? मतलब क्या है कहने का, और ये क्यों आपको इस तरीके से देखने को मिलती है? क्योंकि जो हमारी पृथ्वी है, ठीक है, उसका अपना एक ग्रेविटेशनल फोर्स या उसमें एक अपना एक गुरुत्वाकर्षण बल है, और उस गुरुत्वाकर्षण बल के आधार पर, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही हमें बहुत एक लेयर में, कई लेयर्स में हमें अब पृथ्वी के चारों तरफ गैसों का एक, कई लेयर्स का एक आवरण देखने को मिलता है, जिसको हम लोग वायुमंडल कहते हैं। बात समझ में आ रही है? संगठन का सिंपल मतलब ये हो गया कि कोई भी चीज किन चीजों से मिलकर बनी है, उनमें जैसे अगर आपसे आपके शरीर के विषय में हम आपसे बातचीत करें तो आपका शरीर हड्डियों से मिलकर बना है, आपके शरीर में मांस है, आपके शरीर में रक्त है, तो ये सारे चीजें क्या हो गई, ये आपके कंपोनेंट्स हो गए जिनसे आपका क्या है, ये शरीर मिलकर बना हुआ है। तो इसी तरीके से संगठन की जब बातचीत आती है तो इसमें हम लोग ये देखते हैं कि कौन-कौन सी चीजें हैं जिनके समायोजन से या जिनके मिलने से हमारा जो वायुमंडल है वो हमें ऐसा देखने को मिल रहा है, या मेन प्रमुख घटक कौन-कौन से हैं जो हमारे वायुमंडल में पाए जाते हैं। बात समझ में आ रही है? यहाँ पर हम आप आएंगे तो बातचीत करेंगे, कुछ गैसेस बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, उसके बाद कुछ आपके एयरोसॉल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं।
और एक जलवाष्प की मात्रा भी बहुत महत्वपूर्ण रोल यहाँ पे अदा करती है। बात समझ में आ रही है? तो इन पर हम लोग डिटेल से आपसे करेंगे। संरचना का मतलब ये हो गया कि आपको किस तरीके का एक बनावट देखने को मिल रही है, किस तरीके का एक स्वरूप देखने को मिल रहा है। और इस संरचना में हम या जिसको इंग्लिश में स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर का मतलब जैसे कोई किसी भी बिल्डिंग का एक स्ट्रक्चर है तो उसे, उसको हम क्या कह देते हैं कि ये उसकी संरचना है, ये उसकी बनावट है। तो ऐसे ही कि वायुमंडल की संरचना हमारी किस तरह की है, क्षैतिज स्तर पर हमें किस तरीके से एक अंतर देखने को मिल रहा है, ऊर्ध्वाधर स्तर पर जाने पर हमारे वायुमंडल में किस तरह का परिवर्तन आ रहा है, तापमान जनित परिस्थितियों में कहाँ पर क्या परिवर्तन हो रहा है और वो परिवर्तन अगर हो रहा है तो उसके लिए उत्तरदायी कारक क्यों है, मौसमी घटनाएँ कहाँ पर अधिक संचालित होंगी और वहीं पर संचालन का महत्वपूर्ण उद्देश्य, महत्वपूर्ण कारण क्या है, इन सारे विषयों पर हम लोग धीरे-धीरे बहुत ही सिलसिलेवार ढंग से इनको हम लोग समझने वाले हैं। बात समझ में आ रही है? देखिए, ये तो हुई बात ये कि ठीक है वायुमंडल क्या है, संरचना, संगठन, इन सारे विषयों पर आपसे हमने बातचीत की। अगर हम आपसे ये पूछें कि एक्चुअल में इसका एडवांटेज क्या है या वायुमंडल की पृथ्वी के लिए अब महत्वपूर्ण क्या भूमिका है या रोल क्या है या इंपॉर्टेंस क्या है, क्या महत्व है, क्या भूमिका है। देखिए यहाँ पर एक चीज समझिए, बहुत से लोग इस बात को जानते होंगे लेकिन हमारे बहुत से साथी ऐसे होते हैं जिनको एकदम बेसिक से शुरू करना है। ठीक, हम आपको आने वाले समय में इंसोलेशन पढ़ाएँगे, सूर्यातप पढ़ाएँगे, वहां पर आपको ये बात समझाएंगे तरंग दैर्ध्य क्या है, शॉर्ट वेव रेडिएशन क्या होती है, लघु तरंग दैर्ध्य क्या है, दीर्घ तरंग दैर्ध्य क्या है। लेकिन जिन लोगों की को का ये कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है उनको बस यहाँ पर ये समझना है कि यहाँ पर जो शब्दावली का हम प्रयोग करेंगे उस शब्दावली में यहाँ पे समझिए, जैसे सूर्य है, सन है, ठीक है, और ये हमारी क्या है, पृथ्वी है, ठीक। तो सूर्य से सूर्य का तापमान भाई पृथ्वी की तुलना में अधिक है और सूर्य पृथ्वी का तापमान सूर्य की तुलना में कम है। तो सूर्य से जो भी हमें सौरिक विकिरण प्राप्त हो रहा है, मतलब सूर्य से जो भी विकिरण या ऊष्मा की मात्रा हमारे पास आ रही है सूर्यातप के फॉर्मेट में, ठीक है, वो हमें किस फॉर्मेट में प्राप्त होती है, एक कॉन्सेप्ट है, ठीक है, hotter the object shorter the wavelength, ठीक है, और इसी की जस्ट अपोजिट स्थिति कब हो जाएगी, जब आपका तापमान कम हो जाएगा। विज्ञान में बहुत अधिक नहीं घुसना है, अगर आप मान लीजिए नहीं समझ रहे हैं इस चीज को तो यहाँ सिंपल ये बात समझिए कि जिस चीज का तापमान अधिक होगा वहां से जो हमें तरंगदैर्ध्य, जो निकलने वाली विकिरण तरंगे होंगी उनकी तरंगदैर्ध्य क्या होगी, छोटी होगी, उनसे हमें शॉर्ट वेव रेडिएशन प्राप्त होगा। बात समझ में आ रही है? ठीक है, वैसे तो ये 9-10 की साइंस की किताबों में आप लोगों ने पढ़ रखा है, ठीक। इसी तरीके से अगर किसी चीज का तापमान कम है, ठीक है, तो हमारे यहाँ से जो निकलने वाला विकिरण होगा वो लॉन्ग वेव रेडिएशन होगा। यहाँ पे सिंपल जो वायुमंडल के संदर्भ में हम जिस शब्दावली का प्रयोग करेंगे, हम दो शब्दावलियों का प्रयोग करेंगे। एक शब्द होगा सौरिक विकिरण जब हम सौरिक विकिरण कहेंगे तो इसका मतलब ये हो गया, ठीक है, सौरिक विकिरण का मतलब ये हो गया कि सूर्य से जो हीट आ रही है, ठीक है। दूसरा शब्द हम इस्तेमाल करेंगे पार्थिव विकिरण, ठीक है, पार्थिव विकिरण। पार्थिव विकिरण का मतलब ये हो गया, ठीक है, कि जो पृथ्वी की सतह से हमारी रेडिएशन निकल रही है, जो विकिरण हो रहा है, उसको हम कहेंगे पार्थिव विकिरण। ये हम आपको बता क्यों रहे हैं, इसको, इसका महत्वपूर्ण रोल कहाँ पे आ जाता है, वायुमंडल को समझने में आ जाता है, ठीक। जो सूर्य से आ रही है वो हमारी शॉर्ट वेव रेडिएशन है, लघु तरंग दैर्ध्य तरंगे हैं, ठीक है, विकिरण तरंगे हैं। और जो पृथ्वी से हमारा जो निकल रहा है वो हमारी क्या है, लॉन्ग वेव रेडिएशन है, दीर्घ तरंग दैर्ध्य तरंगे हैं। क्लियर हो गई बात। अगर ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है तो यहाँ पर आप वायुमंडल को समझ जाएँगे। देखिए, सूर्य से जो हमें किरणें प्राप्त हो रही हैं उसमें अलग-अलग तरंग, मतलब बहुत ढेर सारी हानिकारक तरंगें भी आती हैं, जिसमें आपकी है अल्ट्रावायलेट रेज, ठीक। और इसी वायुमंडल में, इसी वायुमंडल में हमारी जो ओजोन की लेयर पाई जाती है 12 से 35 किलोमीटर के बीच में, तो बहुत से खतरनाक विकिरण तरंगों से क्या करता है, ये हमारी रक्षा करता है। बात समझ में आ रहे हैं। दूसरी चीज क्या है कि पृथ्वी से जो भी, अगर आप सोचिए कि पृथ्वी, हमारा अगर वायुमंडल नहीं होता तो क्या स्थिति बनती, पहले ये समझ लीजिए कि जो पार्थिव विकिरण है उसके साथ कैसा व्यवहार करता है हमारा वायुमंडल। अब जो पृथ्वी से दीर्घ तरंग दैर्ध्य निकल रही है, ये इनके लिए क्या करता है, इनको रोक देता है। बात समझ में आ रही है। इनके लिए एक इस तरह का काम करता है, ठीक है, कि जिससे कि हमारी जो पृथ्वी है एक तरीके से ये कंबल का काम करता है और हमारी पृथ्वी को गर्म रखने में सहायक है। क्योंकि अगर ये नहीं होता तो इधर से पूरी हानिकारक किरणें या हमारे पृथ्वी पर आती और इसी तरीके से दिन की अवधि में बहुत तापमान अधिक हो जाता और रात के समय में जब यहाँ से हमारी पृथ्वी ठंडे होने के क्रम में होती तो पूरा तापमान बाहर की ओर इस तरीके से सीधे चला जाता। तो जीवन संभव या जीवन की उत्पत्ति या एक लाइफ यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाती। हमारे पास जो इस तरह की गतिविधियां हम लोग देख रहे हैं वो संचालित नहीं हो पाती। बात समझ में आ रही है। तो जो भी हमारा ये पार्थिव विकिरण है, पृथ्वी से निकलने वाली जो विकिरण तरंगे हैं, हमारा जो पूरा एटमॉस्फेयर है वो एक ब्लैंकेट की टाइप की तरह बिहेव करता है और जिससे हमें वो वार्मथ मिलती है जो यहाँ पे लाइफ को या जीवन की उत्पत्ति के लिए बहुत ही आवश्यक है। इसके बिना शायद ही ये स्थितियाँ नहीं हो पाती। तो हमने आपको बताया कि वायुमंडल के संदर्भ में सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या है, सरल भाषा में पहली चीज कि सूर्य से आने वाली जो हानिका, हानिकारक तरंगे हैं या विकिरण तरंगे हैं, उनको ये क्या कर देगा, उनको अंदर आने से रोकता है। दूसरे नंबर पे जो यहाँ पे सूर्य पृथ्वी से जो हमारा विकिरण जा रहा है उनकी मात्रा को ये उनके लिए एक बैरियर का काम करता है, ब्लैंकेट की तरह बिहेव करता है, जिससे हमारी पृथ्वी का जो एवरेज टेम्परेचर है बना रहता है। और आपको आगे चल के जैसे जैसे हम सिखाते जाएंगे आपको ये बात समझ में आती जाएगी कि तापमान इतना महत्वपूर्ण कारक है क्योंकि तापमान की वजह से ही आपकी दाब में अंतर आएगा, दाब प्रवणता में अंतर की वजह से ही वायु में स्थितियाँ बदलेंगी। वायु में संचलन की वजह से ही आगे चलकर ऊंचाई पे जाने पर संघनन से बारिश होगी। तो आप ये समझेंगे कि जो कुछ भी गतिविधियाँ संचालित हो रही हैं उसमें एक बहुत बड़ा रोल हमारे वायुमंडल का है। बातचीत समझ में आ रही? धीरे धीरे हम लोग सीखते जाएँगे, लेकिन अभी क्या है कि सबसे महत्वपूर्ण है कि इसको ये समझना कि कहाँ पर कैसी स्थितियाँ बन रही हैं। क्लियर हो गई बात? किसी को कोई चीज़ नहीं समझ में आएगी तो बिल्कुल बिना संकोच किए कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके, मैसेज करके भी आप हमसे ये बातें पूछ सकते हैं कि सर ये बात थोड़ा सा एक बार फिर से बता दीजिए कि ऐसी स्थितियाँ हमें क्यों देखने को मिल रही हैं। क्लियर है? आइए संगठन को समझते हैं कि किस तरीके का संगठन आपको देखने को मिलता है। देखिए, यहाँ पे अगर हम बातचीत करें तो तीन महत्वपूर्ण चीजें हैं। पहले तो आपको कुछ गैसेस मिलती हैं, ठीक, आगे चल के इनको डिस्क्राइब करेंगे। दूसरे नंबर पे आपकी जलवाष्प की मात्रा है, ठीक है, और जो तीसरे नंबर पे एक महत्वपूर्ण चीज है जिसको आप लोग एयरोसॉल कहते हैं, ठीक, ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम एयरोसॉल से शुरू करते हैं। एयरोसॉल का, जैसे आप लोग इंग्लिश में एक शब्द पढ़ते होंगे सस्पेंडेड पार्टिकल्स, ठीक है, हवा में जो इस तरह के घुले हुए आपको कणिकीय पदार्थ मिलते हैं उनको हम लोग एयरोसॉल कह देते हैं। जैसे इसमें धूल हो सकती है, राख हो सकती है, धूल है, राख है, मिट्टी के कण हैं, रेत के कण हैं, मिट्टी के कण होते हैं, रेत के कण होते हैं, ठीक, रेत के कण हैं। इस तरीके से बहुत ढेर सारी चीज़ें इनमें एक नंबर ऑफ आइटम्स इसमें हैं जो एयरोसॉल के अंतर्गत आते हैं और इनका बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है। उल्का कंडों के उल्का पिंडों के टूटे हुए टुकड़े हो सकते हैं, छोटे-छोटे धूल, राख, ज्वालामुखी से निकली हुई राख हो सकती है, रेत के कण हो सकते हैं, ठीक है, कोई भी द्रव्य की बूंदें हो सकती हैं। इस तरह की जो मा, मा, है उसको हम लोग क्या कहते हैं, ये हमारा एयरोसॉल कहलाता है। बातचीत समझ में आ रही है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट चीज हम यहाँ पे मिलती है वो हमारे वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा है, ठीक है, और ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। इसका अगर वायुमंडल में जितनी जलवाष्प की मात्रा है, अगर उस सिर्फ आपको कितना इसका रोल है अगर उसको हम समझाने की प्रयास करें तो आप ये समझिए कि कुछ लोगों ने एस्टिमेट किया और एस्टिमेट करके आधार पे ये चीज़ें बताई कि अगर जितना जलवाष्प हमारा पूरे वायुमंडल में है अगर वो संघनित करके पृथ्वी के चारों तरफ लपेट दिया जाए तो लगभग ढाई से ढाई सेंटीमीटर मोटी लेयर क्या होगी आपकी एक पृथ्वी के चारों तरफ इस तरीके से हो जाएगी। तो इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है, जलवाष्प का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट रोल है? क्योंकि आपकी जो जलवाष्प की मात्रा है यही इन्हीं के इन्हीं पर संघनन के केंद्र, संघनन नाभिकों की तरह ये स्थितियां काम करती हैं। दूसरी चीज, जो आपका सौर विकिरण आ रहा है उसके साथ इनका व्यवहार अलग होता है। पार्थिव विकिरण को के को ये ऑब्जर्व करके कहीं ना कहीं टेम्परेचर को मेंटेन करने में भी इनकी बड़ी इंपॉर्टेंट भूमिका होती है। डिटेल से आगे चल के जब ग्रीन हाउस इफेक्ट और इन सारी चीज़ों पर हम अभी चर्चा करेंगे तो वहाँ पर इनका रोल आ जाएगा। इन पर आपको अगर एक, एक, एक किस तरीके का प्रतिरूप देखने को मिलता है तो अगर भूमध्य रेखा से हम जैसे जैसे ध्रुवों की ओर जाते हैं तो हमें क्या होगा, यहाँ पे भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर क्षैतिज स्तर पर भी देखिए तो यहाँ पर जो आपकी जलवाष्प की मात्रा है वो कम होती जाती है। और सेम यही चीज जैसे जैसे हम सतह से ऊंचाई पर जाते हैं, हमारी धरातल से ऊंचाई पर जाने पर हमारी जलवाष्प की मात्रा क्या होती है, कम होती जाती है। इवन हम आपको बताएँ, जैसे जैसे आपका क्या होगा कि ऊंचाई पर आप जाएंगे, ज़्यादा संकेंद्रण आपको कम ऊंचाई पर ही चीज़ों का देखने को मिलेगा, ठीक है, चाहे वो गैसेज हों, जलवाष्प हों, एरोसॉल हैं, ठीक है। जैसे जैसे आपका ऊंचाई पे आप चलते चले जाते हैं, आपकी जो वायुमंडल है वो विरल होता जाता है, बाकी सघनता आपको कम ऊंचाई पर ही देखने को मिलती है। बात क्लियर है? अगर इसी क्रम में हम आगे की ओर आपसे गैसेस पे बातचीत करें तो गैसेस पे समझिए, यहाँ पे, ठीक है, इसमें इन गैस में अगर आप देखिए कि कौन सी इंपॉर्टेंट गैस है, अगर इनमें बात करें तो कुछ आपकी स्थिर गैसें होती हैं, ठीक है, जिनका अनुपात आपको आ, मतलब एक सा समान सा मिलता है, और कुछ आपकी इस तरीके की परिवर्तनशील गैसें हैं जिनमें ये परिवर्तन आपका क्या होता है, परिवर्तन होता रहता है। और इन परिवर्तनशील गैसों और साथ साथ स्थिर गैसों को समझने की बहुत ज़रूरत है, इनके अनुपात को समझने की ज़रूरत है, क्यों क्या स्थितियां बनती हैं, किस तरह से क्या स्थिति पाई जाती है, वहां समझिए। स्थिर गैसों में जो सबसे पहली चीज है वो आपका पहली गैस है, वो है नाइट्रोजन। बात क्लियर हो गई। और नाइट्रोजन हमें मिलता है 78.1 परसेंट, ठीक। नाइट्रोजन की सक्रियता बहुत कम होती है, ठीक। ये एक ऐसी गैस है जिसकी सक्रियता बहुत कम होती है। मिट्टी में पाए जाने वाले कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं जो इनको यूज करते हैं, एजेटोबैक्टर और ये सारी चीजें आप लोगों ने साइंस में पढ़ रखी होंगी। तो इनकी सक्रियता क्या होती है, इनकी सक्रियता बहुत कम होती है। मिट्टी में पाए जाने वाले कुछ ऐसे बैक्टीरिया हैं जो इसको यूज करते हैं, उसके बाद उससे वो पौधों में जाता है, फिर एक नाइट्रोजन साइकिल पूरी रन करती है, कब क्या चीजें कैसे बन रही हैं, वो एक अलग डिस्कशन का पार्ट है। दूसरे नंबर पे अगर आप ये देखिए तो दूसरे नंबर पे जो हमारी ऑक्सीजन है, ठीक है, ये एक बहुत महत्वपूर्ण गैस है। और इसका अगर परसेंटेज की बात करें, ठीक है, तो इसका परसेंटेज 20.9 परसेंट के आसपास ये आपको क्या मिल रहा है, 20.9 परसेंट आपको ऑक्सीजन मिलती है। इसकी सक्रियता अधिक होती है। बात समझ में आ रही है? इसकी सक्रियता क्या है, इसकी सक्रियता आपकी अधिक होती है ऑक्सीकरण कर, ऑक्सीकरण की गतिविधि को संचालित करने में। बात समझ में आ रही है? कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन, इनके निर्माण में, कार्बोहाइड्रेट के निर्माण में, वसा के निर्माण में और प्रोटीन के निर्माण में इसकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अब आपको ऑक्सीकरण, अगर ऑक्सीकारक, ऑक्सीकरण की स्थिति क्या होती है, इसको हम लोग अपक्षय तथा अपरदन की क्लास में बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। लेकिन अगर आपने विज्ञान छः छठी से आठवीं तक में स्थिति में भी पढ़ रखा है तो आप लोगों ने एक लोहे में जंग क्यों लगता है वो चीज़ आपने पढ़ी होगी कि क्योंकि जो भी लौह धातु, लौह की मात्रा होती है वो ऑक्सीडाइज फॉर्म में आ जाती है और हमारे लोहे में जंग लगना होता है। इसी तरीके से बहुत से ऐसी चट्टानें होती हैं चट्टानों में जिसमें लौह की मात्रा होगी तो इन गतिविधियों के कारण भी उनमें टूटन फूटन की स्थिति हम देखते हैं। उसका रासायनिक अपक्षय किस तरीके से हो रहा है वो सारी चीज़ें भी संचालित होती हैं और उसमें यही जो एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन है उसका रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये जो गैस है, जो चीज़ है, आगे चलकर आपको हर जगह आपको इनका एक रोल समझ में आएगा कि क्या रोल है, वो इंपॉर्टेंट है। तीसरे नंबर पे एक जो स्थिर गैसों में आता है वो आपकी ऑर्गन गैस है जिसकी मात्रा 0.9% है। ये आपकी एक आर्गन गैस है। कभी-कभी आप लोग जिस एल टी ग्रेड हो, टीजीटी हो, पीजीटी हो, इस तरह की परीक्षाओं में इन प्रतिशत से भी आपसे सवाल पूछ लिए जाते हैं, इसलिए आपको ये जानना जरूरी है। आइए देखिए, अब परिवर्तनशील गैसों की बात करें तो एक चीज समझिए, पहले ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है उसको समझ लीजिए। ग्रीन हाउस प्रभाव क्या चीज है, ठीक, इसका बड़ा ही प्रैक्टिकल एग्जाम्पल हम आप लोगों को देते हैं, ठीक है। जैसे कभी आप लोगों ने अपनी कार धूप में खड़ी की हो, ठीक है, आप लोग अपनी कार जब जाते हैं धूप में खड़ी कर देते हैं तो पता चलता है कि जो आपके शीशे बंद हैं, आप कार से निकले, आप अपने काम के लिए गए, जब आप अंदर आके देखते हैं तो थोड़ी 15-20 मिनट में ही जब वो कार खड़ी रहती है तो कार का जो अंदर का तापमान है वो बाहर के तापमान से कई गुना ज़्यादा हो जाता है। ऐसा आखिर क्यों होता है? तो बेसिकली वो क्या है, वही एक ग्रीन हाउस इफेक्ट है। वो क्या चीज़ है उसको समझिए। जैसे कि मान लीजिए जो आपके कार में लगे हुए शीशे हैं, ठीक, अब जो सूर्य का विकिरण तरंगे या सनलाइट उसको मिली, उनके लिए तो वो पारदर्शी माध्यम है, वो आपकी सनलाइट अंदर की ओर आ गई। लेकिन जब वो सनलाइट या वो एनर्जी बाहर की ओर जाना चाहती है तो उनके लिए वो एक ओपेक सिस्टम या अपारदर्शी माध्यम हो जाता है या अपारदर्शी स्थितियां हो जाती हैं, जिससे आपकी एनर्जी क्या होती है, अंदर तो आ गई, अब बाहर नहीं जा पा रही है। और इस तरीके से जो अंदर की ओर टेम्परेचर बढ़ रहा है, इसी को हम लोग कहते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। आप जैसे सामान्य तौर पर ये समझिए कि जैसे जैसे इक्वेटर से आप ध्रुवों की ओर जाएंगे तो आपका क्या होता है, तापमान आपका कम होने लगता है। तो आप कभी-कभी जैसे 60 डिग्री के नॉर्थ में या 50 डिग्री के नॉर्थ में देखिए तो बहुत ढेर सारे लोग इस तरीके से ग्रीन हाउसेस बनाते हैं जिसमें वो बाहर कांच कांच की लेयर को बनाए रखते हैं और अंदर सब्जियां और ये सारी चीज़ें लगाना शुरू करते हैं। सिर्फ इसीलिए लगाना शुरू करते हैं कि अगर उनको थोड़ी भी सनलाइट प्राप्त होती है तो वो जो अंदर आ गई उससे वहाँ का टेम्परेचर मेंटेन रहता है और उनको अपना काम करने में ठीक। तो ये जो इफेक्ट है, ये जो इफेक्ट है, इसी इफेक्ट को हम लोग ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो अब आइए यहाँ पे समझते हैं कि कौन-कौन सी आपकी परिवर्तनशील गैसेस हैं। तो परिवर्तनशील गैसेज में सबसे पहली गैस होती है वो आपकी O3 है।
ठीक है, ये ऑक्सीजन का ही, अगर हम आपसे पूछें कि ओजोन क्या है, तो ये ऑक्सीजन का ही एक ट्री त्रि एटॉमिक रूप है, ठीक है, ठीक, त्रि एटॉमिक रूप है, आपको देखने को मिलता है, थ्री एटॉमिक रूप है। अब देखिए ये गैस क्या करती है, O3 का रोल क्या है, O3 के रोल को ये समझिए, ओजोन गैस, ठीक है, ऑक्सीजन, अब ये कैसे बनती है, इन सब चीज़ों के डिटेल में हम आपको जैसे डिस्कशन में जब लंबा समय मिलेगा तो वहाँ पे हम आपको बताएंगे कि कैसे अपर एटमॉस्फेयर में क्या गतिविधियां संचालित हो रही हैं, लाइटनिंग का उसमें क्या इफेक्ट है, और सारी चीज़ों पर आएंगे। यहाँ बस ये समझिए कि ये जो ओजोन गैस है, ये ओजोन गैस को हम लोग सुरक्षा कवच इसलिए भी कहते हैं क्योंकि इस ओजोन गैस का जो संकेंद्रण है वो हमें 12 से 35 किलोमीटर में की ऊंचाई पर ये सबसे ज़्यादा संकेंद्रित मिलती है। और इनका जो बेसिक नेचर है, इनका बेसिक नेचर ये है कि जो हानिकारक अल्ट्रावायलेट रेज हैं, जो हानिकारक आपकी पराबैंगनी किरणें आ रही हैं, इनको ये क्या करती है, इनको ये अंदर आने से रोकती है। और अंदर आने से रोकने की वजह से क्या होता है कि हमारा जो टेम्परेचर है, पहली चीज़ तो उससे नुकसान, जो हानिकारक किरणें हैं वो अंदर नहीं आती, तो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है। दूसरी चीज़ क्या है कि पृथ्वी की अपनी जो एवरेज टेम्परेचर चीज़ें हैं, जो औसत तापमान को मेंटेन करने के लिए जो आवश्यकता है, पृथ्वी पर लाइफ को अच्छे ढंग से सस्टेनेबल बनाने के लिए जो आवश्यकता है, उनके लिए क्या करता है, उनके लिए ये कवच की तरह काम करता है और इससे हमारी जो है हानिकारक किरणें अंदर की ओर नहीं आ पाती हैं। बात समझ में आ रही है? अब आप सोचिए, अब परिवर्तनशील गैसों के इनको क्यों रखा गया है? आपने एक सुना होगा सी एफ सी, ठीक है, जो आपकी सी एफ सीज होती हैं, कार्बन फ्लोरोकार्बन्स होते हैं, ये जो इनकी, इनका काम क्या करता है, ये हमारी जो ओजोन लेयर है, इस ओजोन लेयर को थिन करते हैं या इनमें कहीं ना कहीं छेद कर देते हैं। इनमें आपका क्या होता है, ये जो ओजोन लेयर को वीक कर देते हैं। मतलब हमको जिसे इस जस्ट लाइक कि आप बारिश में छाता लेके जा रहे हैं, ठीक है, और आपके छाते में किसी ने छेद कर दिया, आपके छाते में छेद हो गया तो क्या होगा कि जो पानी है वो आपसे जो पर्पस था वो पर्पस आपका पूरा नहीं हो पाएगा। अब वो छेद छोटा है तो आप कम भीगेंगे, वो छेद बड़ा होता चला गया तो आप ज़्यादा भीगेंगे, और कहीं वो छेद इतना बड़ा हो गया तो आपका उस छाता लखने का कोई भी मतलब नहीं है, आपका पर्पस पूरा नहीं होगा। तो इस तरीके से जो इनमें जो पर, इनकी मात्रा में परिवर्तन क्या होता है, अब अगर ये क्षरण होता चला गया तो इनका जो परसेंटेज है, जो इनका अनुपात है, उसमें कमी आ जाएगी। बातचीत समझ में आ रही? तो ये एक परिवर्तनशील गै, गैस है और इनमें इनकी मात्रा में आपका क्या होता है, परिवर्तन होता रहता है। दूसरे नंबर पे आपका जो इंपॉर्टेंट है वो है कार्बन डाइऑक्साइड। अगर हम आपसे परसेंटेज में बात करें तो इनकी 0.03 परसेंट ही हमें मिलते हैं, लेकिन कार्बन भी बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो सौरिक विकिरण है उनको तो अंदर आने देता है, लेकिन जब ये पार्थिव विकिरण बाहर की ओर जाने की कोशिश करता है तो ये उसको, उसके लिए एक अपारदर्शी सा माध्यम हो जाता है, उसको ये बाहर जाने नहीं देता है। अब आप सोचिए कि अगर कार्बन डाइऑक्साइड का संकेंद्रण, ठीक है, ये महत्वपूर्ण भी है, महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि इसकी उपस्थिति के कारण ही हमारे जो पौधे हैं वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया को संचालित करते हैं, और उसी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया की बदौलत ही क्या होता है कि हमारे पौधों में से चीज़ें हमें ऑक्सीजन और ये सारी चीज़ें मिलती हैं। बातचीत समझ में आ रही है? तो यहाँ पर स्थिति क्या है कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा है, जब इनका कंसंट्रेशन हमारे पूरे एटमॉस्फेयर में बढ़ता चला जाएगा तो जो भी हमारा पार्थिव विकिरण है वो क्या करेगा, वही जो ग्रीन हाउस इफेक्ट आपको वहां दिख रहा था, अब जो चीज अंदर आ गई, अंदर आने से इसने रोका नहीं, बाहर जाने से अगर रुकेगा तो वहीं पर जो आप लोग ये ग्लोबल वार्मिंग पढ़ते हैं, आपको इन्हीं सब चीज़ों का खतरा देखने को या भूमंडलीय ऊष्मन की जो स्थिति है वो यही स्थिति देखने को मिलती है कि अब जैसे जैसे कार्बन का इमिशन आपका बढ़ता चला जा रहा है, एक तरफ हम लोग क्या कर रहे हैं, जो हमें सुरक्षा दे रहा है अपनी ही छतरी में छेद कर रहे हैं, दूसरी तरफ क्या हो रहा है कि हम प्रदूषण, पॉल्यूटेंट्स, कार्बन इमिशन, इन सारी चीज़ों को बढ़ावा देकर हमारी जो एटमॉस्फेयर में कार्बन का संकेंद्र सांद्रण है उसको बढ़ा रहे हैं, और बढ़ाने की वजह से जितना भी हमारी यहाँ से निकलने वाली पार्थिव विकिरण तरंगे हैं ये उनको बाहर की ओर नहीं जाने देगा, तो जो हमारा ऊष्मा बजट है वो गड़बड़ होगा, हमारा बैलेंस गड़बड़ होगा, इनकमिंग आउटगोइंग रेशियो गड़बड़ होगा, और वही चीज़ें हमारे लिए हमारे लिए क्या होंगी, वो हीट इम्बैलेंस क्रिएट करेंगी, जिसको आप लोग ग्लोबल वार्मिंग के नाम से पढ़ते हैं। बात समझ में आ रही है? इन्हीं इसी क्रम में आपकी एक गैस और है सी एच फोर, ये भी एक मीथेन गैस भी है, ये भी एक ग्रीन हाउस गैस है, इसके भी सांद्रण में अंतर आता रहता है। क्रिप्टॉन, जेनॉन, इस तरह की और भी महत्वपूर्ण गैसेज हैं जो जिनका परसेंटेज में आपको अंतर या वो परिवर्तनशील गैसों की कैटेगरी में आपके आते हैं। बात क्लियर हो गई? तो संगठन के आधार पे, संगठन के आधार पे कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, तो ये कुछ गैसेस थी जिनकी स्थितियों में उनके रोल के बारे में हमने आपको बताया। दूसरे नंबर पे आपका एरोसॉल और जलवाष्प की मात्रा का क्या रोल है उस पर हमने आपसे बातचीत की। अब आइए संरचना पे आ जाएं। अगर संरचना पे आपसे बातचीत करें तो इसमें दो तरह की संरचनाएं होती हैं, एक रासायनिक संरचना है, ठीक है, और एक तापीय विशेषताओं के आधार पर है। तापीय विशेषताओं के आधार पर एक संरचना है, तापीय संरचना जिसको हम कह सकते हैं। बात समझ में आ रही है? अब यहाँ पर देखिए तो सबसे पहले हम रासायनिक संरचना को आ, का अध्ययन कर लेते हैं। तो कभी-कभी आप लोगों से सवाल दे दिया जाता है कि किसने किया था, तो एक नाम यहाँ पे याद रखिएगा, इसमें एक नाम है मार्शल निकोलेट, ठीक है, मार्शल निकोलेट, ठीक। तो मार्शल सॉरी मार्सेल निकोलेट, निकोलेट। मार्शल निकोलेट का नाम याद रखना है क्योंकि इन्होंने क्या किया, इन्होंने दो रासायनिक संरचना के आधार पर इन्होंने दो हिस्से बांटे हैं। एक हिस्सा है सममंडल का, ठीक है, और दूसरे हिस्से को इन्होंने कहा विषम मंडल का। बात समझ में आ रही है? और ये जो सममंडल और विषम मंडल का निर्धारण इन्होंने किया है, वो निर्धारण बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। देखिए, एक साफ सुथरे पेज में अगर हम ले लें तो ये समझिए, अगर हम सममंडल की आपसे बात करें, ठीक है, तो ये इन्होंने ये कहा कि इस पृथ्वी की सतह से लेकर 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक, बात समझ में आ रही है, जो स्थितियां बनती हैं उनमें हमारा क्या है, पृथ्वी की सतह से 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक, जीरो से 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक, ठीक, आपका हर लेयर में, मतलब हर लेयर में जो गैसों का एक अनुपात है, जो अनुपात सुनिश्चित है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, आर्गन, इस तरीके से गैसों का जो एक अनुपात है उनमें एक सुनिश्चित अनुपात हमें या प्रपोर्शन हमें देखने को मिलता है। ये, ये कह लीजिए कि यहाँ तक हमारा जो अनुपात है वो स्थिर रहता है, वो जो रेशियो है वो रेशियो हमारा क्या है, कांस्टेंट बना रहता है, और इसी वजह से हम इसे क्या कहते हैं, इसे हम सममंडल कहते हैं। क्लियर हो गई बात? ठीक। <clears throat> इसी के बाद इन्होंने न केवल कहा कि जीरो से नब्बे डिग्री, मतलब जीरो से नब्बे किलोमीटर की ऊंचाई तक हर लेयर, मतलब अगर आप एक किलोमीटर की ऊंचाई पर हैं तो हर इस पूरे वितरण में दो किलोमीटर से नब्बे किलोमीटर में, यहाँ पे मार्शल महोदय ने आपको ये बताया, इसको इन्होंने क्या कहा कि यहाँ पर स्थिति क्या होती है कि जीरो से नब्बे किलोमीटर में आपका ये अनुपात सुनिश्चित रहता है, अनुपात आपका स्थिर रहता है, और स्थिर अनुपात के कारण ही हम इसको क्या कहते हैं, इसको हम सममंडल कहते हैं। क्लियर हो गई। दूसरे नंबर पे इन्होंने इससे ज्यादा की ऊंचाई पे, बात से नब्बे किलोमीटर से लेके दस हजार किलोमीटर तक की ऊंचाई का जो भी हिस्सा है, नब्बे किलोमीटर से जब हाइट पे आप ऊपर की ओर जाएंगे, ठीक है, इसके ऊपर, तो इसको इन्होंने विषम मंडल कहा। अब ये विषम मंडल इसलिए कहा, ठीक है, क्योंकि इस जोन में क्या होता है, इस जोन में आपकी जो गैसें हैं वो गैसें आणविक अवस्था में आ जाती हैं। जैसे जैसे आप पृथ्वी की सतह से ऊपर चलते चले जाएंगे, आपका घनत्व में अंतर आएगा, विरल माध्यम होगा, दबाव कम होगा। बात समझ में आ रही है? इस वजह से यहाँ पर बहुत सी गतिविधियां इस तरह की संचालित होती हैं कि यहाँ जो आपकी गैसेज हैं वो गैसेज क्या हैं, वो आपको आणविक अवस्थाओं में मिल रही हैं, यहाँ पे वो आणविक फॉर्मेट में है। बातचीत समझ में आ रही है? आणविक अवस्थाओं में आपकी मिल रही हैं। तो इन आणविक अवस्थाओं में मिलने के कारण ही 90 किलोमीटर से अधिक ऊंचाई का लगभग 10,000 किलोमीटर भी आपको देखने को मिलता है। वहां तक आपको जो ये वायुमंडलीय संरचना में आपको जो गैसेज हैं, ये गैसेज आपको अलग-अलग अणुओं के फॉर्मेट में मिलती हैं। और इन्होंने ये बताया कि उनमें जो लेयर्स होंगी, जैसे 90 से, इन्होंने 90 से ठीक है 200 किलोमीटर के लिए इन्होंने कहा कि वो नाइट्रोजन की लेयर होगी, आणविक नाइट्रोजन की लेयर होगी। ठीक, अगर हम इसको साफ साफ बनाएं तो ये समझिए, यहाँ पे इसको समझिए, साफ साफ समझ लीजिए, क्योंकि सबसे नीचे क्या होगा, आणविक नाइट्रोजन होगी। उसके ऊपर जब आप, आप जाएंगे तो आपको ऑक्सीजन मिलेगा, उसके ऊपर आपको हीलियम की परत मिलेगी और सबसे ऊपर आपको हाइड्रोजन की परत मिलेगी। बात समझ में आ रही है? और ध्यान में रखिए, रखिएगा कि ये आपका एटॉमिक फॉर्मेट होगा। ठीक, अलग-अलग किताबों में इनकी अलग-अलग ऊंचाई आपको देखने को मिल जाती है। कुछ प्रचलित किताबें हैं जो इलाहाबाद और आयोग अक्सर उनका रेफरेंस लेके चीज़ों का आंसर मान लेता है। तो अगर हम आपसे इसमें रेफरेंस की बात करें तो आपको जो 900 किलोमीटर से 200 किलोमीटर से 900 किलोमीटर के बीच आपको ये लेयर मिलेगी। ठीक है, एटॉमिक नाइट्रोजन की लेयर मिलती है। ठीक, उसके ऊपर आपकी 1100 किलोमीटर के आसपास तक आपको ये लेयर मिलेगी, 3500 के आसपास ये लेयर मिलती है और 3500 से और ऊपर ऊंचाई पर आपको हाइड्रो एटॉमिक हाइड्रोजन की लेयर मिलती है। सिंपल सी बात है, आप लोगों ने केमिस्ट्री पढ़ रखी है, जिसका भार का अनुपात में कम होगा तो सबसे हल्की गैस सबसे ऊपर, भारी गैस नीचे, उससे उस, इस तरीके से एक सीक्वेंस। तो कभी-कभी आपसे ये नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे का ये लेयर पूछ लेता है, तो इनको ध्यान रखिएगा। तो जो अभी आपको स्थितियां बन रही हैं 200 किलोमीटर तक, 1100 किलोमीटर, 3500 किलोमीटर और उससे अधिक ऊंचाई पर किस तरह की स्थितियां बनेंगी, इन इस आंकड़े में परिवर्तन हो सकता है, इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा, क्योंकि अलग-अलग किताबों में आपको ये चीज़ यहाँ पे अलग-अलग मिलेगी, इसलिए जल्दी प्रश्न इनसे नहीं पूछे जाते हैं। हाँ, लेकिन ये बात सही है कि अगर आपको ये ध्यान ना रहे तो फिर भी आपको ये ध्यान में रखना है कि विषम मंडल में दो चीज़ें महत्वपूर्ण हैं कि विषम मंडल में जो आपको गैसेस मिल रही हैं, ये गैसेस किस फॉर्मेट में है, आणविक अवस्थाओं में है, और आणविक अवस्थाओं में भी हल्की गैस सबसे ऊपर, फिर उससे थोड़ा भारी उससे नीचे, फिर उससे थोड़ा भारी उससे नीचे और सबसे भारी वाली नीचे। तो नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हीलियम और हाइड्रोजन, इस तरीके से आधार से आपको चीज़ों को देखने को मिलता है। चलिए, तो हम लोगों ने रासायनिक विशेषताओं के आधार पर आ, हमारे वायुमंडल की जो संरचनाएं हैं उसमें सममंडल और विषम मंडल को हम लोगों ने पढ़ लिया। आपको वहाँ चीज़ें समझ में आ गई होंगी कहाँ पर किस आणविक अवस्था में मिल रही हैं और कहाँ पर गैसों का एक अनुपात स्थिर मात्रा में है, और जो सममंडल और विषम मंडल का अंतर किया गया है वो किस आधार पर किया गया है। दूसरे क्रम में तापीय विशेषताओं के आधार पर आइए हम लोग पढ़ लेते हैं कि तापीय विशेषताओं के आधार पर हमारे जो वायुमंडल है इनकी संरचना किस तरह की है, इनका स्ट्रक्चर किस तरीके का है। ठीक है, तापीय विशेषताओं के आधार पर इनका स्ट्रक्चर किस तरीके का है। चलिए देखिए, यहाँ पर एक इमेज बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर उस इस इमेज को आप ध्यान से देखिए तो अभी तक हम लोगों ने जो रासायनिक विशेषताओं के आधार पर पढ़ा था, यहाँ तक 90 किलोमीटर की, 80-90 किलोमीटर की ऊंचाई पर आपकी स्थिति क्या बन रही है कि हर परत पे आपकी जो गैसों का अनुपात है वो क्या है, स्थिर है, जिसको हम सममंडल कहते हैं। और इस सममंडल में देखिए तो आपको ट्रोपोस्फीयर, इसके बाद समताप मंडल मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर और मध्य मंडल या मेसोस्फीयर के नाम से चीजें आती हैं।
उसके बाद की जो स्थिति है, उसके बाद की स्थिति 90 किलोमीटर से और अधिक ऊंचाई पे जिस जहाँ पे आपका थर्मोस्फीयर लिखा हुआ है, इनकी विशेषताएँ अलग अलग हैं, इनमें तापमान की स्थितियाँ अलग अलग देखने को मिलती हैं, अभी हम लोग डिस्कस करते हैं। और यहाँ का जो हिस्सा है उसको हम लोग हेट्रोस्फीयर या विषम मंडल के नाम से जानते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो आपकी सबसे नीचे लेयर है, पृथ्वी की सतह से लगभग अगर आप देखिए तो जो ये सबसे नीचे वाली लेयर है और इस लेयर में इससे संबंधित कुछ सूचनाएँ हैं, उनको ध्यान से सुनिए। पहली बात तो कुछ सवाल फैक्ट के तौर पर आते हैं, उनको आप लोग देख लीजिए। ट्रोपोस्फीयर पे अगर ट्रोपोस्फीयर पे बातचीत हो तो इसकी खोज टिजरेंस डी बोर्ट ने की थी। बात समझ में आ रही है, टिजरेंस डी बोर्ट ने। तो कभी-कभी टिजरेंस डी बोर्ट ने, तो ये नाम या ध्यान में रखना है कि कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि किस व्यक्ति ने या मिलान करने के लिए दे दिया। नेपियर साथ टिजरेंस डी बोर्ट, ये दोनों और, और मार्शल निकोलट, ये दो तीन नाम इंपॉर्टेंट हैं। तो दो तीन से दो या तीन नाम है, इनको आप ध्यान कर लीजिए, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक, देखिए यहाँ जो समझने वाली बात है वो ये समझिए कि जो शब्द ट्रोपो शब्द है, ट्रोपोस्फीयर की जो उत्पत्ति है वो ट्रोपो शब्द से हुई है। और ये जो ट्रोपो शब्द है ये ग्रीक वर्ड है और इस ग्रीक वर्ड का मीनिंग होता है, ठीक है, मिक्सिंग एंड टर्बुलेंस। बात समझ में आ रही है, जो आपकी मिक्सिंग है और टर्बुलेंस है। तो इस जहाँ तक पृथ्वी की सतह से उस ऊंचाई तक जहाँ पर आपको ये मिक्सिंग और टर्बुलेंस, आपको ये जो मिश्रण है और विक्षोभ की स्थितियाँ ज़्यादा संचालित होती हैं, उसी मंडल को हम लोग क्या कह देते हैं, उसी मंडल को हम लोग ट्रोपोस्फीयर कह देते हैं। मिक्सिंग एंड टर्बुलेंस ज़्यादा होता है। आपको संवहनी मंडल, परिवर्तन मंडल, विक्षोभ मंडल, अगर परीक्षा में इस तरह के शब्दों को भी देखने को मिले, संवहनी मंडल, परिवर्तन मंडल या विक्षोभ मंडल, तो आप ध्यान रखिएगा कि ये आपसे विक्षोभ मंडल, ट्रोपोस्फीयर की या क्षोभ मंडल की ही बात हो रही है। बातचीत समझ में आ रही है। एक चीज यहाँ पर और ध्यान में रखने की जरूरत है, ठीक, इनकी औसत ऊंचाई में अक्षांशीय विस्तार का इफेक्ट देखने को मिलता है। भूमध्य रेखा पर जहाँ पर इनकी औसत ऊंचाई 16 किलोमीटर होती है, 16 किलोमीटर की ऊंचाई पर ये तक विस्तारित है, वहीं पर मतलब 16 किलोमीटर की ऊंचाई तक भूमध्य रेखा पर आपके मिक्सिंग और टर्बुलेंस की प्रक्रिया संभावित संचालित हो रही है और विक्षोभ की स्थिति आपको देखने को मिल रही है। वहीं पर जब आप ध्रुवों पर पहुंचते हैं, 90 डिग्री पर पहुंचते हैं, ये 0 डिग्री इक्वेटर है, तो यहाँ पे ये जो औसत हाइट है ये आपको 6 किलोमीटर के आसपास आपको देखने को मिल रही है। तो इसकी विशेषताओं के तौर पर अगर हम बातचीत करें तो ये ये एक ऐसा जोन है, ऐसा मंडल है जहाँ पर इस तरह की गतिविधियाँ जिसमें मिक्सिंग है, टर्बुलेंस है, सबसे ज़्यादा है। मौसम संबंधी गतिविधियां आपकी कहाँ पर, यहीं पर सभी घटनाएं संचालित हो रही, कोहरा हो, कुआसा हो, पाला हो, इस तरह की जितनी भी मौसम संबंधी गतिविधियां हमें देखने को मिलती हैं वो हमको इसी मंडल में देखने को मिलती हैं। एक और स्थिति यहाँ पे और आपको संचालित होते हुए मिलती है कि जैसे जैसे आप पृथ्वी की सतह से ऊपर की ओर चलते चले जाते हैं, ठीक, तो एक किलोमीटर या एक हज़ार मीटर की ऊंचाई पर जाने पर आपका जो तापमान है वो साढ़े छः डिग्री सेंटीग्रेड की दर से क्या होता है, उस उस तापमान में गिरावट आती है, जिसे हम सामान्य ताप पतन दर कहते हैं। बातचीत समझ में आ रही है? तो आइए यहाँ पे इमेज के माध्यम से आपको समझाते हैं कि क्या स्थितियाँ कहाँ पर बन रही हैं। बात क्लियर है? चलिए, अगर आप इस इमेज में देखिए तो यहाँ पर ध्यान से देखिए कि जो सबसे नीचे की स्थिति है, जो यहाँ पे ट्रोपोस्फियर है, जिसको हम क्षोभ मंडल कह रहे हैं, तो एक्चुअल में यहाँ पे होता ही है कि मान लीजिए धरातली सतह का तापमान अधिक है। इस इमेज में अगर आप ध्यान से देखिए तो इस एक्सिस पे आपके किलोमीटर में ऊंचाई है, यहाँ डिग्री सेल्सियस है। ज़ीरो के इधर वाला तापमान आपका धनात्मक डिग्री सेल्सियस में है, ज़ीरो के इधर वाला तापमान आपका ऋणात्मक डिग्री सेल्सियस में है। और ऊंचाई के साथ साथ किस तरह की का संगठन या संरचना आपको देखने को मिल रही है वहाँ पे। तो क्षोभ मंडल के विषय में हमने आपको विशेषता बताई कि इस मंडल में सबसे अधिक आपका क्या है, सामान्य ताप पतन दर की स्थितियाँ देखने को मिल रही हैं। यहीं पर सबसे अधिक मौसमी घटनाएँ संचालित हो रही हैं, मिक्सिंग और टर्बुलेंस बहुत अधिक यहीं पर आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ समझिए कि इस मंडल की विशेषताओं में अगर आप देखिए तो ज़ीरो, मतलब यहाँ पे मान लीजिए एवरेज टेम्परेचर 25 डिग्री सेंटीग्रेड 30 डिग्री सेंटीग्रेड के आधार पर है। धीरे धीरे जैसे जैसे हम ऊंचाई पे चलते चले जाते हैं तो लगभग हमारा एक एवरेज हमने आपको बताया कि भूमध्य रेखा पर 16 किलोमीटर है। जैसे यहाँ पर 20 किलोमीटर की एक लाइन है, तो आप ये देखिए कि यहाँ पर आपका तापमान क्या होगा, तापमान माइनस की ओर चला जाता है। एक महोदय थे, मतलब ये जो नाम दिया गया ट्रोपोस्फियर, इसी की जो ऊपरी सीमा है जहाँ पर ये तापमान पतन दर, मतलब ये जो तापमान में गिरावट हो रही थी, ये गिरावट रुक जाती है, आपके तापमान में उससे अधिक गिरावट नहीं होती है। इसी लेयर को जहाँ पर ये स्थिति की स्थिति दिख रही है, जहाँ पर आपका जो सामान्य ताप पतन दर है उसमें एक गिरावट की स्थिति है, या ये कह लीजिए कि उसके बाद तापमान नहीं गिर रहा है, वो तापमान नहीं गिर रहा है, उसी ऊपरी सीमा को नेपियर शाह ने क्या कह दिया, ट्रोपोपॉज कह दिया। ठीक है, तो ट्रोपोस्फियर की जो ऊपरी सीमा थी इसका नामकरण किसने किया, नेपियर शाह महोदय ने। क्यों? क्योंकि इसके बाद एक निश्चित सीमा के बाद जो तापमान पतन की दर थी वो अब उसमें उस रेट से तापमान में गिरावट नहीं आ रही थी। बात समझ में आ रही है? तो ये जो ऊपरी सीमा है जिसको नेपियर शाह ने ट्रोपोपॉज कहा, यहाँ पे ये बात आपको समझनी है कि ये कोई एक लीनियर बाउंड्री नहीं है, ये एक्चुअली जोनल बाउंड्री होती है, इसकी मोटाई होती है। ऐसा नहीं होता कि बस एक कोई रेखा है और इस रेखा के बाद आपकी बाउंड्री, और उसकी जो मोटाई है या जो ऊंचाई है सतह से, उस मोटाई और ऊंचाई में अक्षांशीय विस्तार का भी बहुत अधिक महत्व होता है। भूमध्य रेखा पर उसकी स्थिति अलग होती है और ध्रुवों पर जाने पर उसकी स्थिति और ऊंचाई में अंतर आता है। इवन मौसमी प्रभाव भी आपको देखने को मिलते हैं कि कई बार ग्रीष्मकालीन मौसम है तो उनकी स्थिति अलग है और शीतकालीन मौसम है तो उनकी स्थितियाँ अलग हैं।
तो आपको यहाँ पर ये बात ध्यान में रखनी है। तो जो ये इसकी नीची सीमा, निचली सीमा है, जिसमें हमने आपको बताया कि सबसे अधिक मिक्सिंग और टर्बुलेंस की स्थिति, मिश्रण और विक्षोभ की स्थिति मिल रही है। यहाँ पे सामान्य ताप पतन दर संचालित होता है, आपकी सभी मौसमी घटनाएँ आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं, ठीक। इसकी ऊपरी सीमा पर जहाँ पर ये सामान्य ताप पतन दर जिस दर से तापमान में कमी आ रही थी वो रुक जाती है, इसी ऊपरी सीमा को हम लोग क्या कहते हैं, ट्रोपोपॉज कहते हैं। और हमने आपको ये बात बताई कि ट्रोपोपॉज कोई लीनियर बाउंड्री नहीं है, ये एक जोनल बाउंड्री है, एक मोटाई होती है डेढ़ से दो किलोमीटर की, इसकी एक मोटाई आपको देखने को मिलती है। और देशांतरी अक्षांशीय विस्तार के आधार पर भूमध्य रेखा से ध्रुवों के बीच में इनकी ऊंचाई में भी आपके अंतर आता है। क्लियर हो गई बात। अब ट्रोपोपॉज के ऊपर की जो जो परत है उसे हम समताप मंडल कहते हैं। इसको भी ट्रिजरेंस डी बोर्ट ने 1902 में समताप मंडल का नामकरण किया था। और एक इसको लेकर इस इस लेयर को लेकर बहुत लोगों में एक मत की स्थिति नहीं थी। कुछ लोग मानते थे कि इसमें तापमान में किसी तरह का परिवर्तन नहीं होता, इसलिए इसको हम समताप मंडल कहते थे। लेकिन जो रिसेंट थ्योरी है वो थ्योरी हमें ये कहती है कि नहीं, इस लेयर में हमारा क्या होता है कि इस लेयर में समताप मंडल में हमारा जो तापमान है, जहां पे यहाँ तापमान गिर रहा था, इस लेयर में हमारा तापमान बढ़ना शुरू होता है और 50 किलोमीटर की हाइट पर, मतलब 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर लगभग ये तापमान फिर से शून्य डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास हो जाता है। मतलब पहले माइनस में गया और फिर आपका बढ़ना शुरू होता है और 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर यह स्थिति क्या बन रही है कि यहाँ पर आपका तापमान जो है <clears throat> जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास है। ठीक, तो ये जो स्थिति है, ये जो तापमान में यहाँ पे बढ़ोतरी हो रही है समताप मंडल में, इसका जो मूलभूत कारण है वो ये है कि 12 से 35 किलोमीटर के बीच में हमारी ओजोन लेयर पाई जाती है। और ओजोन लेयर की विशेषता के आधार पर हमने बताया कि ये सूर्य से आने वाली जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं ये उनको ऑब्जर्व कर लेती है। उनके ऑब्जर्व कर लेने के कारण इस पूरी परत में हमारे तापमान क्या होता है, तापमान हमारा बढ़ जाता है। तो इसमें इस अगर इस परत की हम बात करें तो यहाँ पे आपको शुष्क और स्थिर दशाएं देखने को मिलती हैं। शुष्क एवं स्थिर दशाएं हैं और बहुत अधिक मौसमी परिवर्तन यहाँ पर या मौसमी गतिविधियां यहाँ पर संचालित नहीं होते हैं। सीरस फैमिली के कुछ क्लाउड्स हमें जो निचली लेयर है वहां पर देखने को मिलता है, जिनको हम मदर ऑफ पर्ल क्लाउड या नेक्रियस क्लाउड कहते हैं। कभी-कभी आपसे पूछ लिया जाता है कि नेक्रियस क्लाउड किन परत में मिलते हैं, तो इनको ध्यान में रखिएगा। जो आपके नेक्रियस क्लाउड हैं, जिनको मदर ऑफ पर्ल क्लाउड भी कहा जाता है सीरस फैमिली के, वो आपको यहीं पर मिलते हैं। बात समझ में आ रही है? 50 किलोमीटर से 80 किलोमीटर तक की ऊंचाई पर, 50 से 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर, इससे नीचे जहां पे आपका जो 50 किलोमीटर की थी, इसको हमने क्या कहा, इसको हमने स्ट्रेटोस्फीयर या समताप मंडल कहा। और इसकी वो सीमा, ठीक है, वो सीमा आपकी क्या होती, उस ऊपरी सीमा को जहां तक इसमें तापमान में बढ़ोतरी होती, उसी सीमा को हम क्या कहते हैं, स्ट्रेटोपॉज कह देते हैं।
50 से 80 किलोमीटर की जो परत है, ठीक है, उसको हम मध्य मंडल के नाम से जानते हैं और एक बार इस मंडल में फिर आपका तापमान गिरना शुरू हो जाता है, ठीक। तो नीचे पहले ट्रोपोस्फियर में आपके तापमान में गिरावट होती है, फिर एक स्ट्रेटोस्फीयर में तापमान में गिरावट रुक जाती है और तापमान फिर से आपका ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास जाता है और फिर आपके मेसोस्फीयर में आने पर ही आपके तापमान में गिरावट होती है और 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर ये जो तापमान है, ये तापमान आपको कितना मिलता है, ये तापमान आपका माइनस एट्टी डिग्री सेल्सियस के आसपास आपको मिलता है। इस जगह पे ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर एक जो मेसोस्फीयर है, यहाँ पर एक प्रश्न बनता है, उस प्रश्नों को ध्यान में रखना है कि इसी इसी जोन में, मध्य मंडल में ही आपके जो उल्का कण है, उल्का कणों से प्राप्त जो धूलिकण इत्यादि हैं, ठीक है, उनके संघनन से, उनके संवहनी प्रक्रिया के माध्यम से आपको यहाँ पर कुछ बादल कभी-कभी वो ध्रुवीय क्षेत्रों में ऊपर की ओर देखने को मिलते हैं, जिनको नेक्टिलूसेंट बादल कहते हैं। तो नेक्टिलूसेंट बादल आपके कहाँ बन रहे हैं, वो मेसो मेसोस्फीयर में बन रहे हैं। और ये 80 किलोमीटर की ऊंचाई के बाद हमारे तापमान में फिर से एक बढ़ोतरी देखने को मिलती है, ठीक है, जिसे इससे 80 किलोमीटर से बाद का जो मंडल है उसे हम थर्मोस्फीयर या ताप मंडल के नाम से जानते हैं। ध्यान रखिएगा, जैसे जैसे चूंकि अब यहाँ पे ये विषम रासायनिक तौर पर देखिए तो यहाँ पर ये विषम मंडल की स्थिति में, और हमने आपको बताया कि यहाँ पे जो गैसेज हैं वो आयनिक अवस्था में मिलना शुरू हो जाती हैं, घनत्व तो बहुत कम है, दबाव बहुत कम है, ठीक है, बहुत विरल सा माध्यम है। तापमान 1700 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक ऊंचाई पर जाते जाते लगभग आपको 5000 डिग्री सेंटीग्रेड, 5500 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास भी मिलता है। लेकिन अगर मान लीजिए आप लोगों को मौका मिले और आप एक हवाई जहाज लेकर वहां जाएं और अपना हाथ बाहर निकालेंगे तो विरल माध्यम होने की वजह से, दबाव, घनत्व इत्यादि कम होने की वजह से आपको वो टेम्परेचर फील नहीं होगा। बातचीत समझ में आ रही? तो यही थर्मोस्फीयर के दो हिस्से हो जाते हैं, जिसको हम आयनोस्फीयर, आयन मंडल या बहिर्मंडल कहते हैं। दोनों की स्थितियों में क्या-क्या अंतर है, कुछ महत्वपूर्ण परतें मिलती हैं जिन परतों से आपसे सवाल पूछे जाते हैं, तो आइए उन पर डिस्कस कर लेते हैं कि ये परतें और ये सवाल आपके किस तरीके के हैं। और इसकी ऊपरी सीमा पर जो हमने आपको बताया, ये 80 किलोमीटर की सीमा पर यहाँ पे आपका जो वायुदाब है वो अत्यंत कम हो जाता है। बात समझ में आ रही है। और यहाँ पे तापमान आपका माइनस एट्टी डिग्री सेंटीग्रेड के बाद, उसके बाद फिर से आपके तापमान में एक बढ़ोतरी देखने को मिलती है। और यही मध्यमंडल की जो ऊपरी सीमा है इसी को हम क्या कह देते हैं, इसी को हम मेसोपॉज कहते हैं। अब ये जो थर्मोस्फीयर वाला मामला है इसको हम आपको दो कैटेगरी में समझा देते हैं कि एक्चुअल में यहाँ पे हो क्या रही हैं चीजें, उनको समझिए। देखिए यहाँ पर समझने की जरूरत क्या है, यहाँ पर मूलभूत क्या है कि इसमें आपको अगर कैटेगराइज करिए तो 80 किलोमीटर से लेके 640 किलोमीटर तक का जो है, इस इसमें इसको हम लोग कहते हैं आयन मंडल।
ठीक है। और इस आयन मंडल में कुछ महत्वपूर्ण परतें मिलती हैं जिनको हम डी नीचे से लिखेंगे तो आपको ध्यान होगी, जैसे सबसे कम ऊंचाई पर आपको डी लेयर मिलती है, फिर ई लेयर मिलती है, फिर एफ लेयर मिलती है और फिर जी लेयर मिलती है। इनसे सवाल आपके पूछे गए हैं, इसलिए इनको ध्यान में रखिएगा। जो डी लेयर है, हम लोग जो रेडियो सुनते हैं ना, उसमें आप लोग अलग अलग फ्रिक्वेंसी जानते होंगे कि ये ये शॉर्ट वेव फ्रिक्वेंसी है, मीडियम वेव फ्रिक्वेंसी है, लॉन्ग वेव फ्रिक्वेंसी पे हम लोग ये चीज़ों को सुनते हैं। तो इन इन लेयर्स की जो वो जो फ्रिक्वेंसी हमारे रेडियो में लौट कर आ रही है, जिसकी वजह से हम अपना रेडियो सुन पा रहे हैं, एक्चुअल में वहाँ पर इनकी इन लेयर्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। तो जो आपकी डी लेयर है, ठीक है, डी लेयर आपका यहाँ पे हम किलोमीटर में आपको हाइट नहीं लिखेंगे, सबसे नीचे आपकी डी लेयर, फिर आपकी ई लेयर, फिर आपकी एफ लेयर और फिर आपकी जी लेयर मिलती है, ठीक है। अब हमने क्या बात की आपसे, आप यहाँ पे समझने की कोशिश करिए कि यहाँ पर जो आपकी आयन मंडल में जब हम बातचीत कर रहे हैं तो आयन मंडल में आपको 80 से 640 किलोमीटर की ऊंचाई तक ये परत मिल रही है। इस परत में आपकी D layer, E layer, F layer और जी लेयर है। सबसे नीचे आपकी डी लेयर है, जहां से लो फ्रीक्वेंसी की या कम आवृत्ति वाली जो तरंगे हैं वो क्या होती हैं, वो आपकी पृथ्वी पर पृथ्वी की सतह पर वापस की कर दी जाती हैं। तो लो फ्रीक्वेंसी रेडियो वेव्स को हम का जो परावर्तन होता है ये वापस आती हैं, वो कहाँ से, यहीं से आपकी डी लेयर से आती हैं। ई लेयर को ध्यान में रखिएगा, इसके नाम में ई है और ई, इसी को हम कैनली हैवीसाइड लेयर भी कहते हैं, कैनली हैवीसाइड लेयर भी कहते हैं। बात समझ में आ रही है, कैनली हैवीसाइड लेयर, ठीक, कैनली हैवीसाइड परत भी कहते हैं। और जो आपकी एफ है इसको हम एप्लीटन परत भी कहते हैं, एप्लीटन परत, ठीक है, एप्लीटन परत भी कहते हैं। तो ध्यान में रखिएगा कि कैनली हैवीसाइड और एप्लीटन परत से ये जो आपकी मीडियम वेव और लॉन्ग वेव फ्रिक्वेंसी है, ठीक है, मद, मतलब मध्यम आवृत्ति वाली और दीर्घ आवृत्ति वाली जो लॉन्ग वेव फ्रिक्वेंसी है, वो तरंगें आपकी क्या होती हैं, आपके वापस कर दी जाती हैं, जिसकी वजह से हम रेडियो पर इनका प्रसारण सुन पाते हैं। और सबसे अधिक ऊंचाई पर आपके जी परत मिलती है, जिससे आपकी अत्यधिक लॉन्ग वेव फ्रिक्वेंसी वाले, अत्यधिक दीर्घ तरंगों वाली जो तरंग दैर्ध्य है उनका क्या होता है, रेडियो तरंग दैर्घ्य को हमारे रेडियो पे प्रसारित किया जाता है। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पे इन जो लेयर्स हैं डी ई एफ जी, और इनके नाम क्या है, जैसे ई कैनली, ई को कैनली से याद रखिएगा, कैनली हैवीसाइड परत, एफ परत आपकी एप्लीटन परत के नाम से जानी जाती है, और सबसे ऊंचाई पे आपकी जी परत। यहाँ पे जो डी और ई परत है इनके साथ आपको ध्यान में रखना है कि सनसेट के साथ, सूर्यास्त के साथ ही, सूर्यास्त होने पर ये लेयर्स जो क्या होती हैं, ये भी इन, ये लेयर्स भी गायब हो जाती हैं, इनविजिबल हो जाती हैं। बात समझ में आ रही? तो इनकी विशेषताओं से संबंधित भी आपको सवाल, तो जो आपका आयन मंडल है 80 किलोमीटर से 600 किलो 40 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित जो आयन मंडल है, यहाँ पर गैसें आयनिक अवस्था में है, घनत्व और दबाव बहुत कम होता है, ठीक है। और आपकी जो ये परतें पाई जा रही हैं, ये परतें बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारी रेडियो तरंगों के रेडियो तरंगों के लिए। और रेडियो के प्रसारण में आपको पता है कि short wave, medium wave, long wave frequency, अलग अलग तरंग दैर्ध्य का बड़ा ही महत्वपूर्ण रोल होता है। तो जो आपको ये तरंग दैर्ध्य हैं जिनकी बदौलत से हम यहाँ पर रेडियो का प्रसारण सुन पा रहे हैं, तो असल में जो आपकी डी लेयर है वो लो फ्रीक्वेंसी की रेडियो तरंगों को हमारे पास तक भेजता है। ई लेयर जो है ये भी आपका ई और एफ लेयर ये मीडियम और लो हाई फ्रीक्वेंसी की तरंगों को हमारे पास भेजते हैं, ठीक है। और जो जी लेयर है वो अत्यधिक दीर्घ तरंगों वाली रेडियो तरंगों को हमारे पास भेजने का काम करते हैं, जिसकी बदौलत हम अपने हम जो प्रसारण रेडियो पे सुन पाते हैं उनसे हमें सहूलियत होती है। क्लियर हो गई बात। अब इसी में जो 640 किलोमीटर से लगभग अत्यधिक ऊंचाई पर जो चीज़ें हैं, अगर हम उनकी बात करें तो उनको समझने की कोशिश करते हैं वो क्या है। उनको हम किस नाम से कहते हैं? उनको हम बहिर्मंडल कहते हैं। बात समझ में आ रही है। और ये बहिर्मंडल क्या हो गया, 640 किलोमीटर से आपका 640 किलोमीटर की ऊंचाई से लेके और 10000 किलोमीटर की ऊंचाई तक का जो हिस्सा है, ठीक है, उसको हम लोग इस कैटेगरी में रखते हैं। यहाँ पे ये बात ध्यान रखिएगा कि जो बहिर्मंडल है यहाँ पर भी आपका तापमान 5500 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होता है। अत्यधिक विरल वातावरण होगा, घनत्व और दबाव दोनों ही बहुत कम होते हैं। बात समझ में आ रही है। यहाँ पे आपको एक वॉन एलन रेडिएशन बेल्ट मिलती है, जो एक मैग्नेटिक बेल्ट है, जो बाहरी आवरण जितने भी उल्कापिंड इत्यादि आ रहे हैं वो उनसे हमारी पृथ्वी की परत की सुरक्षा करते हैं। तो इसी परत में आपको वॉन एलन रेडिएशन बेल्ट मिलती है। वॉन, जब आपको हम ब्रह्मांड विज्ञान से संबंधित कोई महत्वपूर्ण, चूंकि आपके विषय में है पृथ्वी की उत्पत्ति है और और भी महत्वपूर्ण टॉपिक है जिन पर आपसे बातचीत करनी है, वहाँ पर हम इस चीज़ को बहुत डिटेल से आपको बताएंगे कि एक्चुअल में ये लेयर क्या है और इस लेयर का कॉन्सेप्ट क्या है। यहाँ पर बस आपको एक इंफॉर्मेशन के तौर पर वॉन एलन रेडिएशन बेल्ट आपको यहाँ पर मिलती है, ठीक है, रेडिएशन बेल्ट आपको यहाँ पे मिलती है और अरोरा परिघटना आपकी होती है। अब ये अरोरा परिघटना क्या है, ठीक है, जिसको अलग-अलग गोलार्धों में, उत्तरी गोलार्ध में बोरियालिस के नाम से और दक्षिणी गोलार्ध में हम ऑस्ट्रियालिस के नाम से जानते हैं, अरोरा बोरियालिस या अरोरा ऑस्ट्रियालिस, ठीक है, अरोरा ऑस्ट्रियालिस। तो इनको ध्यान में रखिए कि एक्चुअल में ऑस्ट्रेलिस ये एक्चुअल में है क्या। एक्चुअल में आप लोगों ने ये बड़ा ही भूगोल के विषय में बड़ा ही जिज्ञासा का एक विषय रहता है और लोग बचपन से ही हम लोग इन, इनकी इमेज कहीं ना कहीं देखे होते हैं, इनके बारे में सुने होते हैं। हमारी जो, हमारा जो सन है उस सन में भी अलग-अलग लेयर्स पाई जाती हैं, अलग-अलग परतें पाई जाती हैं, ठीक है। और वहाँ पे जो जिस तरीके से ऊर्जा के पैकेट्स निकल रहे हैं, ऊर्जा के इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं, तो बहुत ढेर सारी ऐसी चीज़ें होती हैं कि इन इलेक्ट्रॉन्स की, या सरल भाषा में ये कहिए कि सोलर फ्लेयर्स की, या मतलब इन इलेक्ट्रॉन्स की एक विंड टाइप की या आंधी टाइप की स्थिति चलती है। और ये जो एनर्जी से परिपूर्ण इलेक्ट्रॉन विंड होती हैं या आंधियाँ होती हैं, जब ये पृथ्वी के वायुमंडलीय क्षेत्र में अंदर की ओर आती हैं तो इनके आने की वजह से हमको एक कॉस्मिक फायरवर्क टाइप की स्थिति देखी है, आपको ऐसा लगेगा जैसे रंग बिरंगी फुलझड़ियाँ जलाई जा रही हैं, पटाखे जलाए जा रहे हैं, रंग बिरंगी आतिशबाजी की स्थिति हो रही है। इस तरह की जो स्थितियाँ दिखाई देती हैं उनको हम अरोरा ऑस्ट्रियालिस, उत्तरी गोलार्ध में अरोरा बोरियालिस और दक्षिणी गोलार्ध में ये हमें जो स्थिति होती है उसको हम अरोरा ऑस्ट्रियालिस के नाम से जानते हैं। आपसे अगर कोई प्रश्न पूछ ले, अब इनका कलर, ये बड़ा ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, इनका रंग किस तरीके का होगा वो डिपेंड करता है कि जो हमारी सोलर विंड आ रही हैं उनमें किस गैस के आयंस की मात्रा अधिक है या किसके आयंस की मात्रा अधिक है, उससे भी जो आपका रंग है वो बहुत कुछ सुनिश्चित होता है कि हमें आ, कैसे क्या स्थितियाँ यहाँ पर बन रही हैं। बात क्लियर है? तो ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपसे कोई पूछ सकता है कि एक्चुअल में प्रश्नों की प्रकृति यहाँ पर किस तरीके की होती है, आपसे इसकी ऊंचाई पूछी जा सकती है या पूछा जा सकता है कि वॉन एलन रेडिएशन बेल्ट कहाँ पर मिलती है, अरोरा परिघटना किस जगह पे संचालित होती है। तो ये सब कुछ महत्वपूर्ण ऐसे पहलू थे जिन पर हमने आपसे बात की। कुछ तथ्यों को भी हमने बताया जिसमें नेपियर शाह का नाम इम्पोर्टेंट है, टेजरेंस डी बोर्ड का नाम इंपॉर्टेंट है। इन लोगों के नाम से भी संबंधित सवाल भी पूछ आते हैं। सरल प्रकृति का सवाल आएगा तो आपसे यही पूछ लिया जाएगा कि भाई नीचे से ऊपर की तरफ कौन सी लेयर है या ऊपर की से नीचे की तरफ कौन सी लेयर है। बात समझ में आ रही है? आ, और भी जितनी विशेषताओं से संबंधित, जैसे हमने ट्रोपोपॉज की ऊंचाई और मोटाई के विषय में बात की, वहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। बेसिकली आपको समझना ये है कि अब जो आप चीज़ों को समझ रहे हैं, अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि अच्छा जो हमारा क्षोभ मंडल है वहाँ पर परिघटना हलचल सरल भाषा में ज़्यादा है, समताप मंडल पर उतनी हलचल हमें नहीं देखने को मिलती है, वहाँ पर जो तापमान में बढ़ोतरी है वो ओजोन गैसों के कारण है। मेसोस्फीयर में फिर हमारे तापमान में गिरावट आती है, लेकिन ये तापमान में गिरावट एक सीमा तक आती है, उसके बाद हमारा तापमान नहीं गिरता है, लेकिन इसकी ऊपरी सीमा पर जो हमारा दबाव है वो बहुत ही कम हो जाता है और दबाव और घनत्व कम होने की वजह से आगे बहुत ही विरल माध्यम होता है, हमारा जो तापमान है उसके बाद बढ़ता है। 640 किलोमीटर तक की ऊंचाई पर अलग अलग लेयर्स मिलती हैं, D layer, E layer, F layer और जी लेयर। कैनली हेविसाइड लेयर हो गई आपकी, एप्लीटन लेयर हो गई, और ये जो आपकी कम फ्रीक्वेंसी की, मध्यम और अधिक फ्रीक्वेंसी की और सबसे ऊंचाई से आपकी सबसे तीव्र फ्रीक्वेंसी वाली तरंगें क्या होती हैं, रेडियो तरंगें हमारे पास आती हैं, जिसकी वजह से हम रेशियो रेडियो का प्रसारण अपने एक सुचालित ढंग से सुन पाते हैं। उसके बाद जो बहिर्मंडल की स्थिति में थी उसमें Van Van Allen radiation belt मिलती है, एक मैग्नेटिक बेल्ट है जिसमें उल्का पिंडों की तरफ से या कुछ इस तरह की स्थिति आती है तो उनसे हमारी वो जो चुंबकीय क्षेत्र है पूरा वो हमारे पृथ्वी की रचना करता है, वो उन्हीं को उसी में ट्रैप कर लेता है। एक अलग कॉन्सेप्ट है, मज़ेदार कॉन्सेप्ट है, उसको डिस्कस करेंगे जब हम आप लोग सोलर सिस्टम और इन सारी चीज़ों के ओरिजिन ऑफ अर्थ या ओरिजिन ऑफ स्पेस के बारे में बातचीत करेंगे। वहीं पर आपकी जो अरोरा परिघटना है वो सिंपल इतना समझना है कि सन का स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का है कि वहाँ पर आपके कुछ इलेक्ट्रॉन की आंधियाँ चलती हैं या सोलर फ्लेयर या सोलर विंड्स कह लीजिए। जब वो पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र, पृथ्वी के वायुमंडलीय क्षेत्र में प्रवेश करती हैं तो चूँकि आपकी गैसें यहाँ पर आयनिक फॉर्म में हैं तो आपको पता है कि वो इतना आसान हलचल नहीं होगी। तो एक आपको कॉस्मिक फायर फायरवर्क देखने को मिलता है। ये कह लीजिए कि आकाशीय आतिशबाजी आपको देखने को मिलती है। यही आकाशीय आतिशबाजी जो घटना पर घटित हो रही है, कहाँ घटित हो रही है, ये आपके बहिर्मंडल में घटित हो रही 640 किलोमीटर की ऊंचाई से ऊपर ये घटना होती है। और ध्रुवीय क्षेत्रों से कभी-कभी हमें वहाँ पर ये स्थितियाँ दिखाई देती हैं, कभी लाल रंग जल रहा है, कभी पीला जल रहा है, कभी हरा, कभी ऑरेंज, इस तरह से रंग बिरंगी आतिशबाजी के तौर पर हमें जो स्थिति दिख रही है उसी को हम अरोरा बोरियालिस उत्तरी गोलार्ध में और दक्षिणी गोलार्ध में अरोरा ऑस्ट्रेलिस कहते हैं। तो आज की क्लास में हमने आपको जो जलवायु विज्ञान का सबसे मूलभूत पहलू है, जिसमें हम वायुमंडल की संरचना और संगठन के बारे में पढ़ते हैं, वो हमने आपसे डिस्कस किया। इनसे संबंधित अगर कोई भी प्रश्न, कोई भी डाउट है तो आप हमारे प्रैक्टिस सेशन में, रिमीडियल सेशन में, डाउट क्लियर सेशन में, वहाँ पर हम लोगों से बातचीत कर सकते हैं। आप निसंकोच हमसे पूछ सकते हैं, क्योंकि आपका डाउट क्लियर करना ही हमारा क्या है, मूलभूत उद्देश्य है। तो आपको सभी को बहुत ढेर सारा प्यार, बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। अच्छे शिक्षक बने आप, राष्ट्र को अपनी सेवाएं दें और एक सशक्त राष्ट्र के निर्माण में अपनी भूमिका को पूरी तरीके से, पूरी ईमानदारी से निर्वहन करें। यही शुभेच्छाओं, इन्हीं शुभेच्छाओं और इन्हीं आशीर्वाद के साथ आप सबको नमस्कार, शुभ रात्रि।